इसरो की चंद्रमा पर भारत के दूसरे मिशन चंद्रयान-2 के प्रक्षेपण के 20 घंटों की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। चंद्रयान का प्रक्षेपण सोमवार सुबह दो बजकर इक्यावन मिनट पर आँध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से किया जाएगा और इसके 6 सितंबर को चंद्रमा पर पहुँचने की उम्मीद है। इस मिशन के लिए G S A L V M K three और एम प्रक्षेपण इस्तेमाल किया जाएगा। इसरो ने बताया कि मिशन के लिए रिहर्सल पूरी हो गई है और इस मिशन के मुख्य उद्देश्यों में चंद्रमा पर पानी की मात्रा का अनुमान लगाना, उसके जमीन, उसके मौजूद खनिजों, रसायनों और उनके वितरण का अध्ययन करना और चंद्रमा के बाहरी वातावरण की ताप भौतिकी गुणों का विश्लेषण करना है। चलिए अब ग्राफिक्स के जरिए भी आपको जानकारी दे देते हैं। मिशन के लिए जीएसएलवी और एम के थ्री के लिए इस्तेमाल किया जाएगा और मिशन के लिए रिहर्सल शुक्रवार को पूरी हो चुकी है। मिशन के मुख्य उद्देश्यों में चंद्रमा पर पानी की मात्रा का अनुमान लगाना आ, माना जा रहा है और चंद्रमा के बाहरी वातावरण की ताप भौतिकी गुणों का भी विश्लेषण करना इसमें अहम होगा। चंद्रमा की सतह पर मौजूद खनिजों रसायनों के अध्ययन से मदद मिलेगी। भारत के पहले मिशन चंद्रयान 1 ने चाँद पर पानी की मौजूदगी की पुष्टि की थी। बेहद अहम ये माना जा रहा है। चंद्रयान-2 के साथ 13 स्वदेशी पेलोड यान वैज्ञानिक इसको लेकर जाँच कर रहे हैं। इनमें तरह-तरह के कैमरे, स्पेक्ट्रोमीटर, रडार, प्रोब और कई अन्य उपकरण इस्तेमाल किए जाएँगे। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा का एक पैसिव पेलोड भी इस मिशन का हिस्सा होगा। चंद्रयान चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के पास उतरेगा और सॉफ्ट लैंडिंग करेगा। चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर अब तक दुनिया का कोई मिशन नहीं उतरा है। 2 मिनट प्रति सेकंड की गति से चंद्रमा की जमीन पर उतरेगा। मिशन के लिए जीएसएलवी एम के थ्री एम प्रक्षेपण यान का रिहर्सल अब शुक्रवार को पूरी हो चुकी है।